हेलो गाइज, वेल्कम टू माई चानल, आज हम बनाएंगे औरेगामी पेपर बैंग, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, इसके लिए चाहिए हमें 15 बाइ 15 का पेपर, पहले बीच से फोर्ड कर देना है, एसे, फिर खोलना है, यहां जो करी हो जाए, यहां तक दोनों कोर्नर्स को ले के आना है, देखिए, ऐसे हैं, यह पहला कोर्नर, ऐसे, और यह दूसरा आना, दोनों कोर्नर्स को ऐसे ले के आना है, फिर इसे खोलना है, अभी हमें यह वाले कोर्नर को यहां तक और यह वाले कोर्नर को यहां तक ले के आना है, कि मैं करता हूं एसे पहले ऐसे फोल्ड करना है और सामने वाले कोर्णर को यहां तक लेकर आना है दोनों को टच करदेना है अभी इसे खोलना है यहां से हम ऐसे करेंगे यहां तक फोल्ड और दूसरे वाले को सामझे लेके जाना है टच कर जाना है दोनों कॉर्णर को सीमी करना है देखिए पूरा पेपर क्रीज वाला हो गया अभी हम फिर से बीच में से फोल्ड करेंगे देखिए ऐसे अभी यहाँ पर क्रीज हो जाएगी आपको दिख रहे होगी अभी मैं यहाँ से एक सेंटिमीटर ऐसे उपर की साइड फोल्ड कर देता हूँ देखिए ऐसे अभी मैं इस कोर्नर को यहां तक लेकर हूँगा और इस कोर्नर को यहां तक यह दूसरी वाली क्रीज है यहां तक ही लेकर आना है देखिए यह था ऐसे अभी दूसरे वाले क्रीज तक ही लेकर आना है उससे आगे नहीं लेकर आना है देखिए अभी मैं खोल देता हूँ पूरे का पूरा देखिए अभी इतनी क्रीज हो जाएगी अभी हमें यह वाले कोर्नर को यहां पहली क्रीज नहीं और दूसरी क्रीज तक लेकर आना है देखिए यह बड़ी वाली लाइन जा रही है यहां तक और सामने वाला कॉर्णर को भी वहां तक ही लेकर आना है दूसरी वाली बड़ी क्रीज तक देखिए ऐस है यह हो गया अभी हमें बीच से फॉल्ड करना है यह था पेपर को पूरा बीच से कंना वह वाली क्रीज जो हमने पहले की थी वह खोलनी नहीं है देखिए ऐसे अभी हमें यह वाले कॉर्णर को यहां तक की फोल्ड हो ऐसा ही करना है देखिए यह था और यह ऐसे करता हूं है देखिए यहां तक ही फोल्ड करता हूं एस अभी उल्टा कर दूसरे को भी वैसे करना यह था माने दोनों साइड कर दिया अभी ऐसा लखेगा हमें दोनों कॉर्णर को फोल्ड करें इस साइड रखंगे इसे भी फोल्ड करना है यह पहली वाली क्रीज नहीं और दूसरी व करना है देखिए ऐसे फोल्ड करना है दूसरे को अब भी वैसे फोल्ड करना है अभी मैं यह वाले को नर को यहां टक टच कर दूंगा इसे यहां तक लेके आना है देखिए ऐसे अभी फोल्ड करके दूसरे बाले को भी वे सही देखिए दोनों साइड फोल्ड कर दिया अभी मैं इसे खोल देता हूँ यह दोनों को फोल्ड रहने देना है बाद में थोड़ा इसे ऐसे कर देता हूँ पर यहां पर देखना क्रीज नहीं हो जाए यहां हमें क्रीज नहीं करनी है फिर मैं इसे ऐसे फोल्ड करूंगा यह देखो यह दोनों क्रीज से फोल्ड करूंगा और इसे उपर की साइड लेकर आऊँगा देखिए ऐसे यह ऐसे और इसे फोल्ड कर देँगा देखिए ऐसे हो गया अभी दूसरे वाले को भी सेही में सही कर दूंगा सामने वाले कोर्मर को यह उपर की साइड और इसमें अंदर डाल देना है देखिए अभी यह बोक्स जैसा हो गया देखिए नीचे से पैख है उपर से खुला इसे प्रोपर अंदर डाल देना है अभी हम दोनों साइड स्ट्राइप्स लगा देंगे यह है इसे यहां लगा देंगा ऐसे और दूसरे वाले कोर्नर को भी लगा दूँगा तो मैं लगा देता हूँ मैंने स्ट्राइप्स लगा दिया है अभी मैं इसमें स्केच पैंसे डिजाइन कर ली है अभी हमारा औरेगा में पेपर बैग रेडी है वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेर कमेंट और सब्सक्राइब कर देना थैंक यू अभी हमारा तो